hello students, आज हम लोग एक्सरसाइज नंबर 3.3 करेंगे। तो इस एक्सरसाइज नंबर 3.3 में हम लोग सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करेंगे और यूजिंग द सब्स्टिट्यूशन मेथड हम लोग इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो एक एक करके देखते जाएँगे। वैसे हम लोग पूरा क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे, जो टफ रहेगा उसको सॉल्व करेंगे और मुझे ऐसा लगेगा कि आपको बताना चाहिए तो मैं बता दूँगा आपको, ठीक है। जैसे इसमें छः क्वेश्चंस दिए हुए हैं तो हम पूरे के पूरे क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करेंगे, मैं आपको हिंट देते जाऊँगा जिससे आप इसको सॉल्व कर पाएँगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को और एक एक करके चीज़ों को समझते हैं। तो सबसे पहला है हमारा solve the following pair of linear equation by the substitution method. इसमें से ये पहला क्वेश्चन को मैं जब सब्स्टिट्यूशन मेथड का टॉपिक जो बता रहा था तो उसको मैंने यार सॉल्व करवाया था, ठीक है। तो हम लोग दूसरा क्वेश्चन लेते हैं थोड़ा अलग टाइप का। लेट एग्जांपल कि हम लोग इसको ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, थोड़ा अलग भी है और करने में भी मजा आएगा, ठीक है। तो क्या बोलता है इसमें, दो zero point two x plus zero point three y equal to one point three. तो चलिए देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है, zero point two x plus zero point three y equal to one point three. ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और इक्वेशन नंबर टू क्या बोलता है, zero point four x plus zero point five y equal to two point three. तो सेकंड क्वेश्चन है zero point four x plus zero point five y equal to two point three, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चंस हमारे पास से मिल चुका है। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, जैसा हम लोग नॉर्मली सॉल्व करते हैं इसको वैसे ही सॉल्व करना है, पॉइंट को आप कुछ भी मत करिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, लेट इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो लेट भी लिख सकते हैं और नाउ भी लिख सकते हैं, नाउ लिख लेते हैं, ठीक है। नाउ इक्वेशन नंबर वन, तो इक्वेशन नंबर वन क्या है, zero point two x plus zero point three y equal to one point three, ठीक है। तो zero point two x, x को लेंगे हम लोग तो वाई वाले टर्म्स को इधर ले जाइए, one point three minus zero point three y, ठीक है। तो एक्स कितना आएगा, one point three minus zero point three y divide by zero point two, ठीक है। तो ये हमारी एक्स की वैल्यू निकल चुकी है। Put the x value in equation number two, put the value of x is equal to 1.3 minus 0.5 y divided by 0.2 in equation number टू। तो इससे क्या होगा, इससे ये होता है कि जो x की वैल्यू को अगर आप इसमें पुट करेंगे तो इस पूरे इक्वेशन में सिर्फ और सिर्फ y टर्म बचता है, और जिससे हम लोग आराम से y की वैल्यू को निकाल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सो 0.4 और x की वैल्यू लिख लीजिए 1.3 minus zero point three y divide by zero point two plus zero point five y equal to two point three. ठीक है, अब कुछ ज़्यादा बचा नहीं है, देखिए 0.2 है, ये भी 0.2 है, तो पहले इसको कट ले, कर लेते हैं। इससे क्या होगा, हमारा इक्वेशन जो है वो थोड़ा छोटा हो जाएगा, तो ये वन जा और ये पॉइंट टू बनेगा। ठीक है, अब कुछ ज़्यादा नहीं बचा है, थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, तो मतलब two point sorry twenty six लिख लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद देखिए दोनों का मल्टीप्लाई किया, इसमें एक पॉइंट और इसमें एक पॉइंट, दो पॉइंट बनेगा हमको, तो यहाँ पास में आप दो पॉइंट लगा दीजिएगा। ठीक है, बहुत सिंपल से मैथमेटिक्स है। माइनस टू थ्री जा सिक्स, कितना पॉइंट है एक और इसका दो, तो एक जीरो लगाइए और ये point. Okay, y plus zero point five y equal to two point three. ठीक है, इससे हमको एक और फ़ायदा मिला इसको यहाँ पास में ही रिड्यूस करने से कि हमको इसको यहाँ शिफ्ट नहीं करना पड़ा और इसका वैल्यू को बढ़ाना नहीं पड़ा एलसीएम लेके। ठीक है, तो इस जितना हो सके आप इक्वेशन को रिड्यूस करने की कोशिश करिएगा। ठीक है, ठीक, तो देखिए अब क्या करना है, इसको ये वाले जो वैल्यू है ये आपकी कांस्टेंट टर्म है, इसको इधर ले जाइएगा और इसको इक्वेट कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए minus zero point zero six y plus zero point five y is equal to two point three minus zero point two six. ठीक है, अब ये वैल्यू बड़ी है, माइनस कर लीजिए, तो माइनस करते टाइम पे क्या आएगा, यहाँ पास में जीरो ले लीजिएगा, तो जीरो में से मतलब टेन में से गया, बचेगा फोर, ये फोर बचा हुआ है तो यहाँ फोर आ जाएगा। ठीक है, point zero y equal to, इसको माइनस कर लेते हैं। देखिए तो यहाँ कुछ नहीं तो जीरो लेना पड़ेगा क्योंकि पॉइंट के बाद दो डिजिट है। टेन में से गया फोर, ये टू बचा, टू में से टू गया जीरो, फिर ये टू नीचे। ठीक है, तो y की वैल्यू कितनी आई, two point zero four divide by zero point four four. अब यहाँ पास में देखिए पॉइंट के बाद दो डिजिट है, यहाँ भी पॉइंट के बाद दो डिजिट है, तो अब हम पॉइंट हटा सकते हैं इसका, तो two zero four divide by forty four लिखिए, इसका पॉइंट दो डिजिट, इसका दो पॉइंट डिजिट हट जाएगा। अब इसको आप छोटा कर लीजिए, तो टू से जा रहा है, टू टू जा टू टू जा वन जीरो टू, फिर टू एलेवन जा, ठीक है, टू फाइव जा टू वन जा, तो फिफ्टी वन अपॉन एलेवन आ गया हमारा आंसर। ठीक है, ये हमारी y की वैल्यू निकल चुकी है। अब इसको आप किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दीजिए, इसी में पुट कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो एक्सो So x is equal to कितना आया है, x is equal to आया हमारा 1.3 माइनस 0.5 y is upon zero two, ठीक है। तो 1.3 माइनस 0.3 y upon one zero point two, ठीक है। और x की वैल्यू क्या आई है हमारी, x की वैल्यू आई है हमारी 51 अपॉन 11, ठीक है, 51 अपॉन 11। तो यहाँ लिख लीजिए 51 अपॉन 11, पुट कर दीजिए तो आएगा 1.3 माइनस 0.3 into fifty one upon eleven divide by zero point two, ठीक है। अब आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। देखिए ये रिड्यूस तो हो नहीं पा रहा है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो हमको एलसीएम लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये 13 है और ये 11 है, तो चलिए इसका एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम आएगा 11, ठीक है। एलसीएम से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 11 थ्री ज़ा थर्टी थ्री, थ्री ऊपर, 11 वन ज़ा 11 और 3 14, ठीक है। एक पॉइंट है तो यहाँ पास में पॉइंट लगा दीजिए, minus fifty one into point three, तो थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, पॉइंट के बाद एक पॉइंट है, देखिए यहाँ एक पॉइंट लगा दीजिए, divide by zero point two, ठीक है। अब देखिए इसमें से इसको माइनस कर लीजिएगा, तो 3 में से 3 गया 0 पॉइंट, ठीक है। अभी देखिएगा यहाँ पर सब माइनस टर्म आ रहा है, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये बड़ा वैल्यू है, तो 5 में से 4 गया 1, तो 1 पॉइंट समथिंग आ रहा है अभी माइनस में अपॉन 11, और ये पॉइंट टू है तो इसको यहीं लिख दीजिएगा पॉइंट टू, ठीक है। तो इस तरीके से x की वैल्यू कितनी आ रही है, x की वैल्यू आ रही है minus one point zero divide by, इसको इससे करेंगे मल्टीप्लाई तो 11 टू जो ट्वेंटी टू और एक पॉइंट, तो मतलब टू पॉइंट टू समथिंग आ रहा है। तो this is our answer, second answer, x is equal to one upon two point two, ठीक है। अगर आप इसको नॉर्मल लिखना चाहते हैं तो कितना आएगा, ten minus ten upon twenty two, तो टू फाइव जा टेन, टू इलेवन जा, तो ये आएगा माइनस फाइव अपॉन एलेवन और y की वैल्यू आएगी फिफ्टी वन अपॉन एलेवन, ठीक है। तो this is the answer of this question, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर यही होगा। इसी तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। देखिए और भी क्वेश्चंस हैं, जैसे ये रूट वाला टर्म है, ठीक है। तो रूट वाले टर्म को भी आपको कुछ भी ज़्यादा इसमें छेड़ना नहीं है, ठीक है। जैसे ये अपॉन वाला टर्म है तो इसमें भी आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा छोटा कर लीजिएगा। तो इसके लिए आप इसका एलसीएम ले लीजिएगा 6 वाले क्वेश्चन का, ठीक है।
तो रूट वाले क्वेश्चन को करके मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे किया जाता है। और सिक्स वाले क्वेश्चन को आप इजीली बना सकते हैं, इसका एलसीएम लेके इसको रिड्यूस कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे इसका एलसीएम सिक्स आएगा, इसका भी एलसीएम सिक्स आएगा, तो इसमें क्या होगा, इस वाले में आपका एलसीएम सिक्स आएगा तो ये three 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 nine x minus ten y equal to minus twelve आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो root two x plus root three y equal to zero पहले ले लेते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। So root two x plus root three y equal to zero, इसमें ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं आने वाली क्योंकि यहाँ पास में ये कांस्टेंट टर्म जो था वो जीरो के आसपास है, तो हमको कोई दिक्कत ज़्यादा नहीं आएगा, देखिएगा। तो root three x minus root eight y, तो root three x minus root eight y equal to zero, तो ये इक्वेशन नंबर वन है और ये इक्वेशन नंबर टू है, ठीक है। तो सबसे पहले ले लेते हैं let two x plus three y equal to zero, इस टर्म को इधर ले जाइए, तो root two x is equal to minus root three y, so x is equal to minus root three y upon root two, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकल चुकी है, put the value of x, put the value of x is equal to minus root three upon root two y in equation number two, ठीक है। तो पुट कर लेते हैं, तो क्या आएगा हमारे पास में, root three into root three upon two minus में रहेगा अपॉन वाई, ठीक है, minus root eight y equal to zero, ठीक है। तो अब क्या आएगा हमारा आंसर, देखिए root three root three three, तो minus three upon root two y minus root eight upon y equal to zero, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, अब इसमें देखिए इसको एलसीएम ले लीजिएगा। तो इसमें एक चीज प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए कांस्टेंट टर्म यहाँ पास में नहीं है और ये वाला y और ये भी y है हमारे पास में है। तो देखिए अभी क्या होता है आपको बता देता हूँ मैं आंसर में। तो देखिए इसमें से आप जो भी टर्म निकालना चाहते हैं, समझ लीजिए कि इसमें से आप y बाहर निकाल लीजिए, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा, three upon root two minus eight यही बचेगा इक्वल टू जीरो। ये पूरा का पूरा टर्म ये इसके नीचे चला जाएगा। देखिए तो ये पूरा टर्म अगर इसके नीचे चला जाता है तो zero upon three upon root two minus root eight, तो ये पूरा टर्म नीचे है और ऊपर में जीरो है, तो y की वैल्यू कितनी आने वाली है, जीरो आने वाली है, ठीक है। तो ये वैल्यू आना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, नहीं तो इक्वेशन कंप्लीट नहीं हो पाता है। अभी देखिए इसमें भी सेम प्रॉब्लम है, तो अगर y इक्वल टू जीरो है तो ये भी x is equal to भी क्या आने वाला है आपका, जीरो आने वाला है। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करना पड़ता है।
ओके, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा फाइव और फोर भी ओके है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पास में जो सिक्स क्वेश्चन है मैंने आपको बताया एलसीएम लेके इसको करना है, तो मैं आपको इक्वेशन बता देता हूँ कि इक्वेशन कितना बनने वाला है, उसके बाद आप सॉल्व इसको कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। तो three by two x, three by two x minus five by three y minus five by three y equal to minus two, ये इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है। और इक्वेशन नंबर टू क्या बोलता है, x by three plus y by two equal to thirteen by six. तो x by three plus y by two equal to thirteen by six, okay. तो ये हमारा सेकंड इक्वेशन हो गया। तो इस इक्वेशन को कैसे इक्वेट करेंगे, इस इक्वेशन के लिए एलसीएम ले लीजिए, टू और थ्री है तो सिक्स बन जाएगा ये, ठीक है। तो देखिए टू थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स एलसीएम पे, थ्री टू ज़ा टू फाइव ज़ा ten y is equal to minus two. तो इसको कैसे हो जाएगा यहाँ वाला, तो ये nine x minus ten y is equal to six two ज़ा ट्वेल्व, तो ये माइनस ट्वेल्व आ गया, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर आप थ्री ले लीजिएगा, ठीक है। तो सिंपल फॉर्म में अब आ चुका है वाला इक्वेशन। इस इक्वेशन को, इसके सेकंड इक्वेशन को भी वैसे ही कर लीजिए, तो ये बनेगा सिक्स थ्री टू जा टू एक्स, टू थ्री जा और थ्री ऊपर में वाई, ठीक है। एलसीएम कैसे लिया जाता है, थ्री और इसको डिवाइड करिए, जो भी टर्म आएगा टू आएगा, तो टू जो भी आएगा उसको उप न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना रहता है, ठीक है। Equal to thirteen upon six, देखिए नीचे भी सिक्स, इसके नीचे भी सिक्स, कैंसिल कर दीजिएगा, तो आपका सिंपल से इक्वेशन आएगा two x plus three y is equal to thirteen, ठीक है। इक्वेशन नंबर फोर ले लीजिए। अब ये इक्वेशन और ये वाला इक्वेशन दोनों बहुत ही ईजी हो चुका है, आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है, solve two x plus three y equal to eleven and two x minus four y equal to minus twenty four and hence find the value of m for which y equal to m x plus three. देखिए ये इक्वेशन जो देख रहे हैं ये एक आपका सिंपल सा इक्वेशन है, इसमें x और y वैल्यू अननोन है और इसके लिए आपको इक्वेशन दे दिया है, तो आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड से पहले इसको सॉल्व कर लीजिएगा और बाद में m की वैल्यू आपकी आसानी से निकल जाती है, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है, two x plus three y equal to eleven, ठीक है।
सो क्वेश्चन नंबर टू है two x plus three y equal to eleven, पहला इक्वेशन है हमारा, और दूसरा इक्वेशन है two x minus four y equal to minus twenty four. So two x minus four y is equal to minus twenty four, तो equation number one, so equation number two, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इक्वेशन नंबर वन को इक्वेट करते हैं। तो लेट इक्वेशन नंबर वन, तो इक्वेशन नंबर वन क्या है अपना, two x plus three y equal to eleven. So two x is equal to eleven minus three y, so x is equal to eleven minus three y upon two. देखिए एक्स की वैल्यू अपनी आ चुकी है, इस वैल्यू को आपको सेकंड इक्वेशन में पुट करना है, ठीक है। सेकंड इक्वेशन में पुट करने से पहले देखिए ये भी टू से जा रहा है, ये भी टू से, ये भी टू से, तो आप इक्वेशन को थोड़ा छोटा कर लीजिएगा। देखिए कैसे करते हैं, इसमें से टू निकालिए, इसमें से भी टू, इसमें से भी टू, या फिर इस न्यूमरेटर में इसमें लेफ्ट हैंड साइड में भी टू से डिवाइड कर दीजिए और राइट हैंड साइड में भी टू से आप डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड करेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आएगी, तो यहाँ लिख लेते हैं, देखिए dividing equation number two by two, ठीक है। डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, two x minus four y is equal to minus twenty four divide by two divide by two divide by two, two two cancel, two one जा टू टू जा टू वन जा वन टू, ठीक है। तो क्या वैल्यू है हमारा, x minus two y is equal to minus twelve, equation number three ले लीजिएगा, ठीक है। अब ओके है, put the value of x in equation number three, ठीक है। So put the value of x is equal to 11 minus 3y upon 2 in equation number 3, ठीक है। देखिए सो x, x की वैल्यू क्या आ रही है, 11 minus three y upon two minus two y equal to minus twelve, ठीक है। अब क्या करेंगे, एलसीएम ले लेते हैं, तो 11 minus three y minus two two जा four y upon two is equal to minus twelve, ठीक है। टू को इधर ले जाइएगा तो 11 minus minus three minus four minus seven y और ये बन जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है। So minus seven y is equal to minus twenty four upon, upon नहीं, ये इलेवन इधर जाएगा, ठीक है। बहुत लोग गड़बड़ कर देते हैं इस पर, माइनस इलेवन, ठीक है, minus seven y, four and one five, two and one three, minus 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 cancel, so y is equal to thirty five upon seven, seven one जा सेवन फाइव जा, सो फाइव की वैल्यू हमारी आ चुकी है कितना, सॉरी वाई की वैल्यू आ चुकी है फाइव। अब इसको आपको किसी भी इक्वेशन में पुट कर दीजिए, तो इस इक्वेशन में पुट कर लेते हैं हम लोग। चलिए यहीं पास में थोड़ा सा जगह चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए।
ठीक है। So x is equal to eleven minus three into five divide by two, so eleven minus three five से फिफ्टीन अपॉन टू, तो x की वैल्यू कितनी आएगी, फिफ्टीन में से इलेवन गया minus four upon two, two one जा टू, टू जा, तो आंसर आया माइनस टू। एक्स की वैल्यू आई फाइव और वाई, सॉरी वाई की वैल्यू आई फाइव और एक्स की वैल्यू आएगी माइनस टू। अब क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू निकल चुकी है, अब इसको हमको इस इक्वेशन में पुट करना है y equal to m x plus three में, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। So x is equal to minus two and y equal to five, then y equal to m x plus three, यही हमारा इक्वेशन था, ठीक। तो put the values, put the value of x and y, ठीक है। इस इक्वेशन का नाम भी दे सकते हैं चाहिए तो, ठीक है, और चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं। देखिए five equal to m into minus two plus three, so five. कभी कभार कन्फ्यूजन हो जाता है कि इसको इसको प्लस कर देना देते हैं लोग, तो इसको आप ब्रैकेट लगा लीजिएगा जिससे आपका आंसर थोड़ा सा बेटर हो जाएगा, ठीक है, गलती होने के चांसेस कम रहेंगे, ठीक। तो ये थ्री को आप इधर ले जाइए तो ये बन जाएगा माइनस थ्री और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा माइनस टू एम। तो फाइव में से थ्री किया तो बचेगा two is equal to minus two m, so m equal to two upon minus two, ठीक है, टू वन जा टू वन जा, आंसर आएगा माइनस वन, ठीक है। तो आई होप आपका भी आंसर माइनस वन आया होगा, ठीक है, मेरा तो आया है और मुझे लगता है कि आंसर करेक्ट भी है। तो सेकंड क्वेश्चन आपको अब क्लियर हो गया होगा कि सेकंड क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चंस आपको बस पढ़ के बताने हैं और इसमें से इक्वेशन बनते ही साथ आपका आंसर भी बहुत जल्दी आ जाएगा, ठीक है। बहुत लोग इसी पे गलती कर देते हैं क्योंकि पढ़ते टाइम पे लोगों को क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, पर आप इसका प्रैक्टिस करेंगे दो तीन बार तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है इस पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे एक दो तीन चार पाँच छः, सिर्फ सिक्स क्वेश्चंस हैं और बहुत ही इजी तरीके से हम सबके सब छः के छः क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैं आपको इक्वेशन बताते जाऊंगा और आप इसको मुझे करके ज़रूर बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। एक बार आपको इक्वेशन पता चल गया तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यूजिंग द, देखिए find the solution by substitution method, तो स्पेसिफिकली आपको दिया रहेगा कि इसको कौन से मेथड से सॉल्व करना है, तो इसमें क्लियरली लिखा हुआ है यूजिंग द सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है, ओके।
ओके स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोलता है? पहला question, the difference between two number is twenty six, मतलब हमारे पास में दो नंबर हैं और दोनों नंबर का जो डिफरेंस है वो कितना है, ट्वेंटी सिक्स है। फिर क्या बोलता है आगे, and one number is three times the other number, जो भी नंबर हम लेंगे वो दूसरे नंबर का तीन गुना ज़्यादा हो जाएगा। फाइंड देम, मतलब हमको बताना है कि वो दो नंबर्स कौन से हैं। तो चलिए देखते हैं। The difference between two number is twenty six, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट है लेट द नंबर्स, सबसे पहले हमको लेट लेना पड़ेगा कि वो नंबर कौन से हैं। The let the number x and y, तो हमारे पास में दो नंबर आ चुके हैं। अब क्या करना है अपने को, according to question, according to question, तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या बोलता है कि difference between two number is twenty six, मतलब कि x minus y is equal to twenty six. इसको इक्वेशन नंबर आप वन ले सकते हैं, ठीक है। ये पहला नंबर है, दूसरा नंबर, और दोनों का डिफरेंस ट्वेंटी सिक्स आता है। सेकंड क्या बोलता है, one number is three times the other number, ठीक है। मतलब पहला नंबर आप जो भी लेना चाहें ले सकते हैं, तो x is equal to three y ले सकता हूँ मैं। देखिए इसमें स्पेसिफिकली ऐसा नहीं बोला है कि पहला नंबर, वन नंबर, एक ही नंबर जो है वो three times the other number है, ठीक है, सिर्फ इतना बोला है। तो बहुत लोग इसको x equal to three y भी लिख सकते हैं और आप चाहें तो y equal to three x भी लिख सकते हैं, ठीक है, दोनों ही अपनी जगह में सही है। तो आप जो चाहें ले सकते हो। तो मैं पहला वाला ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड आ गया। Put the value of x in equation number one, simple सा कर लेते हैं, ठीक है। तो आई होप आप अब इसको सॉल्व आराम से कर लेंगे, ठीक है। कुछ नहीं करना है, x की वैल्यू यहाँ रखिए, थ्री वाई है, three y minus y is two y and y equal to आप क्या आ गया थर्टीन, बहुत ही सिंपल तरीके से, ठीक है। तो मेन चीज़ है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है। चलिए इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोलता है, the larger of two supplementary angle exceed the smaller by eighteen degree, find them, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि टू सप्लीमेंट्री एंगल्स क्या होता है। टू सप्लीमेंट्री एंगल्स का मतलब ये होता है कि दो एंगल और उसका सम जो होता है वो 180 होगा। सप्लीमेंट्री का मतलब 180 डिग्री, ठीक है, ठीक। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को, बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है। So let the larger number, larger number is x and the smaller number is y, ठीक है। तो हमारे पास में दो नंबर आ चुका है, पहला लार्जर नंबर x है और स्मॉलर नंबर हमारा y है। अब क्वेश्चन को देखिए, according to the question the larger of two supplementary angle exceed the smaller by 18। तो मतलब बड़ा नंबर जो है, ठीक है, वो छोटे, छोटे वाला जो नंबर है उससे 18 डिग्री, 18 डिग्री बड़ा है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन लिख लेते हैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में क्या आएगा हमारे पास में, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में आएगा कि बड़ा वाला एंगल जो कौन सा है, x है, जो छोटे वाले एंगल से जो कि y है उससे 18 ज़्यादा है। देखिए सेकंड इक्वेशन हमारा कंप्लीट हो चुका, इसको आप इक्वेशन नंबर 1 ले सकते हैं, ठीक है। अब एक इक्वेशन से तो काम बनेगा नहीं, दूसरा इक्वेशन भी चाहिए। तो क्या बोलता है, the larger of two supplementary angle exceed the smaller by 18 degree. अब इससे तो एक ही इक्वेशन बन रहा है, पर हमको मालूम है कि दो एंगल का सम सप्लीमेंट्री 180 होता है, ठीक है। तो सेकंड इक्वेशन हमको खुद से बनाना पड़ेगा, वो क्या है, x plus y equal to 180 degree, ठीक है। This is our second equation. अब आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, x को, x की वैल्यू को यहाँ डालिए और आपका क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा है, बस क्वेश्चन को समझना है कि क्वेश्चन बोल क्या रहा है, ठीक है, ठीक। तो देखिए इसी तरीके से थर्ड क्वेश्चन को समझते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the coach of a cricket team buy 7 bats and 6 ball, 7 bats and 6 ball for 3800, ठीक है, 3800 रुपीज़। अब देखिए यहाँ पास में रुपीज़ है और यहाँ पास में नंबर ऑफ बैट्स है, ठीक है। तो इसमें आपका एक बैट का कीमत नहीं दिया गया है कि बैट की कीमत कितनी है, और जब price of the bat into number of bats को मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमारे पास में टोटल बैट का प्राइस आता है, ठीक है। तो लिखते टाइम पे आपको बस यही ध्यान देना है कि आपको लिखना क्या है, ठीक है। तो चलिए बहुत सिंपल सा है। तो 7 बैट है और 6 बॉल है, ठीक है, और 3800 रुपीज़ का कॉस्ट है। तो चलिए देख लेते हैं, बहुत सिंपल सा है। Question number 3, so let the cost of one bat, एक बैट का कॉस्ट कितना है, रुपीज एक्स, ठीक है। Then the cost of one ball कितना है, रुपीज वाई। अब हमारे पास पता चल गया है कि एक्स एक वेरिएबल है जो कुछ भी कॉस्ट हो सकता है उसके बैट का और कुछ भी कॉस्ट हो सकता है बॉल का। अब इक्वेशन निकाल सकते हैं हम लोग, देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना था? Seven bat and six ball, ठीक है। तो देखिए सेवन बैट इंटू बैट का प्राइस, सिक्स बॉल और उसका price equal to thirty eight hundred, equation number one आ गया, ठीक है। इसी तरीके से देखिए C buy three bats and five ball in seventeen hundred fifty rupees, ठीक है। Find the cost of each bat and each ball, मतलब एक बैट और एक बॉल का कॉस्ट बताना है जो कि एक्स और वाई है, बहुत सिंपल सा है, ठीक है। तो three bat and five ball, देखिए three bat and five ball equal to seventeen hundred fifty, equation number two. अब आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, आपके पास में इक्वेशन अब आ चुका है, ठीक है। तो निकालना क्या है, एक्स और वाई की वैल्यू को आपको निकाल के बताना है, ठीक है। ओके, तो अगला क्वेश्चन क्या है, the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge for the distance covered. मतलब कि एक टैक्सी है, अब जब कभी आप सिटी गए होंगे या फिर जो लोग सिटी में रहते हैं उन लोग तो जानते ही हैं कि जब हम किसी भी ऑटो या टैक्सी में बैठेंगे तो उसका एक फिक्स चार्ज होता है, ठीक है। मतलब कि वो उतना पैसा तो लेगा ही लेगा, अगर आप एक बार हायर करें और थोड़ी सी दूर में भी उतर जाएंगे अगर, ठीक है, तब भी वो कुछ ना कुछ चार्ज करेगा ही करेगा। और उसके बाद में जैसे वो चार्ज किया उसके बाद आपका एक किलोमीटर चलिए या दो किलोमीटर चलिए या तीन किलोमीटर चलिए, किलोमीटर के हिसाब से अलग चार्ज करता है, ठीक है। हायर करने का अलग चार्ज और किलोमीटर को ट्रैवल करने का अलग चार्ज, ठीक है। अगर आप ओला और ऊबर में बैठते हैं तो अलग बात है, उसका ऐसा सिस्टम नहीं है, ठीक है। पर अगर आप नॉर्मल ऑटो लेते हैं या टैक्सी लेते हैं तो उसमें ऐसा रहता है, ठीक है। तो जिन लोग विलेज एरिया में रहते हैं उनको इसके बारे में कम मालूम रहता है, क्योंकि उन लोग कभी टैक्सी में उधर गए नहीं रहते हैं तो उनको चार्जेस के बारे में नहीं मालूम होता है। नॉर्मली आपका जो चार्जेस रहता है वो शायद फर्स्ट किलोमीटर के लिए टेन रहता है और बाकी किलोमीटर के लिए एट रहता है, ठीक है। अलग-अलग सिटी का अलग-अलग रहता है और शायद चार्जेस बढ़ भी गए होंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ओके, तो फिक्स चार्ज के लिए हमको एक वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी और एक एक किलोमीटर जो आगे बढ़ते जा रहे हैं उसके लिए भी हमको एक वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। So let the Fixed charge equal to कितना रुपीस, मान लीजिए कि एक्स रुपीस वो फिक्स्ड चार्ज उसने बता दिया है, ठीक है, एंड पर किलोमीटर चार्ज, अब हर किलोमीटर के हिसाब से उसने एक चार्ज फिक्स कर लिया, मान लीजिए कि वाई है, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या बोलता है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ठीक है, तो क्वेश्चन क्या बोलता है, for a distance of 10 kilometre the charge paid is 105, ठीक है, 10 किलोमीटर चलने का 105 रुपये उसने दिया, ठीक है। तो देखिए जो एक सौ वन हंड्रेड फाइव रुपीज़ उसने दिया है यहाँ पास में, वो 10 किलोमीटर चलने का दिया है, प्लस उसमें फिक्स चार्ज भी इंक्लूडेड है, ठीक है, तब जाके उसने 105 दिया। तो 10 किलोमीटर चला, उसने सबसे पहले फिक्स चार्ज का कुछ अमाउंट दिया होगा, प्लस 10 किलोमीटर चलने के ऊपर में कुछ चार्ज उसने दिया होगा, ठीक है। Fixed amount plus 10 kilometre दोनों मिल के बनेगा 105 रुपीज़, ठीक है। बहुत सिंपल सा था। इस तरीके से सेकंड देखिए इसमें क्या बोलता है, for journey of 15 kilometre the paid charge is 155, ठीक है। तो 15 किलोमीटर के लिए देखिए x plus 15 equal to 155, पहला इक्वेशन बन गया, सेकंड इक्वेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब क्या बोलता है कि अगर पर्सन 25 किलोमीटर चलता है तो उसको कितना पेड करना पड़ेगा, ठीक है। और ये भी पूछ रहा है कि फिक्स चार्ज कितना है और चार्ज पर किलोमीटर भी कितना है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमको x और y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, यूजिंग द सब्स्टिट्यूशन मेथड ही हमको इसका वैल्यू को निकालना है, ठीक है। सो नाउ इक्वेशन नंबर 1, तो x is equal to कितना आएगा, 105 माइनस टेन वाई, ठीक है। Put the value, put the value of x is equal to 105 minus ten y in equation number 2, ठीक है। इक्वेशन नंबर 2 में क्या करना है, इसको पुट कर लीजिएगा। तो कितना आता है देखिए, x की वैल्यू आई है, इक्वेशन नंबर 2 पुट करेंगे तो आएगा 105 माइनस टेन वाई और आएगा यहाँ पास में plus fifteen y equal to one fifty five, ठीक है। 105 को उधर ले जाइए और बाकी इसको माइनस कर लीजिए, 15 में से 10 गया, बचेगा 5, और यह आएगा 155 माइनस 105, तो 5 में से 5 गया 0, 5 0 और 1 में से 1 गया 0, 50 बचा, ठीक है। और यह आया 5 y, so y equal to कितना आ गया, 50 अपॉन 5, 5 वन जा 5 टेन जा, तो आंसर आया 10। y की वैल्यू आ गई हमारी 10। चलिए इसी तरीके से अब x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो x इक्वल टू कितना है, One zero five minus ten into y की वैल्यू है टेन, ठीक है। तो one zero five minus ten into ten hundred, answer आएगा हमारा फाइव। तो x की वैल्यू आई फाइव और y की वैल्यू आई टेन, ठीक है। अब हमको क्या करना है, कितना किलोमीटर का निकालना है, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर का चार्ज निकालना है कि कितना लगेगा, ठीक है। So for twenty five kilometre charge कितना होगा देखिए, तो पहले फिक्स चार्ज मतलब फाइव रुपीज़, ठीक है। फिर उसके बाद में twenty five into variable charge कितना है, टेन रुपीज़ पर किलोमीटर, कितना आएगा देखिए, five plus twenty five into ten two fifty, तो आंसर कितना आएगा टू फिफ्टी फाइव रुपीज़, ठीक है। तो टू फिफ्टी फाइव रुपीज़ उसको पेड करना पड़ेगा कितना चलने के लिए, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर चलने के लिए, इतना उसको पेड करना पड़ेगा। I hope आपको ये क्वेश्चन भी अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोलता है देखते हैं चलिए। तो फिफ्थ क्वेश्चन बोलता है कि a fraction become nine upon eleven, ठीक है, एक फ्रैक्शन है, ठीक है, तो ये जो इस टाइप का टर्म रहता है इसको फ्रैक्शन में बोला जाता है। नाइन अपॉन एलेवन है जिसमें if two is added to the numerator, ठीक है, two is added to both numerator and denominator, तो टू जो है वो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ऐड होता है, तब जाके वो कितना बनेगा, नाइन अपॉन एलेवन बनेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। So according to the question, question number five ले लेते हैं। तो सबसे पहले हमको फ्रैक्शन की जरूरत पड़ेगी। सो let the fraction, अब हमको तो मालूम नहीं कि फ्रैक्शन कैसा है, ठीक है, तो let the fraction be x upon y, ठीक है। तो x वेरिएबल है और y भी वेरिएबल, तो x न्यूमरेटर होगा और y डिनोमिनेटर होगा। चाहे तो आप इसको इस टर्म में लिख सकते हैं और चाहे तो लिख सकते हैं कि the numerator value is x and the denominator value is y, चाहे तो आप इसको वैसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, चलिए देखते हैं according to the question, according to question, ठीक है, कितना आ रहा है, x पे भी टू और y पे भी टू, टू ऐड हो रहा है, देखिए नाइन अपॉन इलेवन बनेगा तब जाके, तो two x plus, sorry my mistake, x plus two, numerator पे टू और y पे भी two equal to nine upon eleven, ठीक है। इस टाइप का इक्वेशन आपको दे दिया है। अब इक्वेशन को आपको इक्वेट करना पड़ेगा, मतलब एक सिंपल फॉर्म में लेके आना पड़ेगा। देखिए इलेवन को इससे और इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू कितना आएगा, x plus two eleven और नाइन वाई प्लस टू, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो eleven x plus twenty two और ये आएगा नाइन वाई प्लस एटीन, ठीक है। वैल्यू को इधर ले आइए तो कितना आएगा देखिए eleven x minus nine y, और इसको आप इधर ले जाइए या फिर इधर ही रह सकते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसको इधर ले जाएंगे तो आएगा एटीन माइनस ट्वेंटी टू, तो eleven x minus nine y equal to कितना आएगा, ट्वेंटी टू में से एटीन गया तो बचेगा माइनस फोर। तो ये पहला इक्वेशन हमारा आ चुका है। चलिए इसी तरीके से सेकेंड इक्वेशन देखते हैं अपना कितना आ रहा है। तो three is added to both numerator and denominator and it become five by six. तो थ्री को ऐड करना है और इसमें भी ऐड करना था, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा है, देखिए। So x plus three upon y plus three कितना आ रहा है, five by six. So five upon six, ठीक है। सिक्स को इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई करने से कितना आएगा, एक्स प्लस थ्री और ये आएगा सिक्स, और इसको इससे करेंगे तो y प्लस थ्री और ये आएगा आपका फाइव, ठीक है। सो सिक्स को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स और थ्री सिक्स एटीन, और इसको इससे करेंगे तो five y plus three five ज़ा फिफ्टीन, तो कितना आएगा देखिए six x minus five y, और ये फिफ्टीन है और एटीन उधर गया तो minus eighteen. So six x minus five y equal to eighteen में से फिफ्टीन गया माइनस थ्री, इक्वेशन नंबर टू। ये इक्वेशन नंबर वन आ चुका है, ये वाला इक्वेशन नंबर टू आ चुका है। अब आप इसको ईजिली सॉल्व कर सकते हैं और इसका आंसर को आराम से निकाल सकते हैं एकदम, ठीक है। तो मेरे को निकाल के आप आंसर जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका आंसर कितना आया, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ आपके आंसर का। चलिए इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है, five year hence the age of Jacob will be three times that of his son. तो फाइव ईयर हेंस मतलब आज से पाँच साल बाद, कितना, आज से पाँच साल, ठीक है। तो अभी मेरी, अगर मेरी एज को मैं ले लूँ कुछ भी और मेरे फादर की एज को अगर मैं कुछ भी ले लूँ, ठीक है, तो आज से पाँच साल बाद मतलब मेरी एज भी पाँच गुना बढ़े, पाँच बढ़ेगी और मेरे फादर की एज भी पाँच ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है। The age of Jacob will be three times that of his son, मतलब उसके सन से तीन गुना ज़्यादा, उसके सन से कितना? तीन गुना ज़्यादा। तो इसके लिए हमको ना जेकब की एज मालूम है ना उसके सन की एज मालूम है। तो हमको क्या करना पड़ेगा? हमको वेरिएबल लेना पड़ेगा। ठीक है, क्या करना पड़ेगा? एक वेरिएबल लेके हमको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो फाइव ईयर हैंस, हैंस का मतलब क्या? आज से पाँच साल बाद। चलिए देखते हैं इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा। ठीक है, the age of Jacob will be three times that of his son, याद रखिएगा। ठीक है, तो let the Jacob age be कितना हो सकता है, एक्स ले लेते हैं, and the Jacob son age कितना है, वाई ले लीजिए। ठीक है, एक्स एज ले लीजिए और एक वाई ईयर्स का है, तो मतलब जैकब एक्स ईयर का है और उसका बेटा जो है वो कितने ईयर का है, वाई ईयर का है। तो फाइव ईयर हैंस, देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो फाइव ईयर हैंस का मतलब x plus five equal to Y plus five. देखिए दोनों के दोनों पाँच साल आगे बढ़ गए। अब क्या बोलता है, जैकब का एज जो है उसके सन के एज से तीन गुना ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? थ्री टाइम्स ज़्यादा है। तो तीन गुना मतलब ये बेटे का एज है, तो इसको थ्री से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। बेटे के एज में थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो सन बाप का एज आ जाएगा, फादर का एज। ठीक है, तो इस तरीके से ये इक्वेशन कंप्लीट होता है। तो इस इक्वेशन को आप चलिए बना लीजिए। तो x plus five equal to three y plus three five ज़ा फिफ्टीन। देखिए x माइनस थ्री वाई, इसको इधर ले जाइए, इसको इधर ले जाइए, तो फिफ्टीन माइनस फाइव, तो x minus three y equal to कितना आ रहा है, टेन। तो इक्वेशन नंबर वन हमारा कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अगेन क्योंकि एक इक्वेशन तो हमारा काम बनेगा नहीं। ठीक है, तो दूसरे इक्वेशन में क्या बोलता है, देखिए बोलता है फाइव ईयर एगो, मतलब पाँच साल पहले, मतलब कि फादर के एज भी पाँच साल पहले कितना और उसके बेटे का एज भी पाँच साल पहले कितना। Jacob age was seven times that of his son, कितना, सात गुना ज़्यादा था बेटे की एज से। ठीक है, तो present, what are their present age, तो प्रेजेंट एज कितना होगा, तो प्रेजेंट एज उनका एक्स और वाई है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो प्रेजेंट एज एक्स और वाई है और एक्स और वाई तो हमको निकालना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। तो फाइव ईयर एगो, पाँच साल पहले, कैसे बनाएंगे पाँच साल पहले को, तो फादर के एज से भी माइनस फाइव कर दीजिए और सन के एज से भी पाँच साल कम कर दीजिए। ठीक है, ये प्रेजेंट एज है और इसमें से पाँच साल कम कर दीजिए तो पाँच साल पहले चले जाएँगे। ये भी प्रेजेंट एज है तो इससे भी पाँच साल कम कर दीजिए तो ये भी पीछे चले जाएँगे आप। अब सात गुना ज़्यादा जैकब की एज है, किससे? सन की एज से। सात गुना मतलब seven multiply to the son age, ठीक है। अब ये देखिए हमारा इक्वेशन कंप्लीट है। तो x minus five और seven y minus thirty five, seven five thirty five, ठीक है। अब आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। कितना आ रहा है देखिए, x minus five, तो अच्छे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए कितना आएगा, x minus seven Y, ठीक है। और इस फाइव को उधर ले जाइए तो minus thirty five plus five, so x minus seven y equal to ये आएगा माइनस थर्टी, ठीक है। तो this is our second equation and this is our first equation, ठीक है। तो x minus three y equal to ten आया हमारा पहला इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन आया x minus seven y equal to minus thirty. तो ये दोनों इक्वेशन आपको मिल चुका है। आप अब आप इसको इजीली सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सी इक्वेशन है। जब इस टाइप के आपको क्वेश्चन आते हैं तो आपके इक्वेशन बहुत ही सिंपल बनते हैं, ठीक है। और अगर आपको इस टाइप का इक्वेशंस आए तो आपके इक्वेशंस थोड़े टफ रहते हैं क्योंकि आपको डायरेक्ट इक्वेशन दे देता है, ठीक है। और मेरे अंदाज से आपको ये वाले जो क्वेश्चंस है ये ज़्यादा इजी पड़ेंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं क्योंकि इसमें सिर्फ लॉजिक लगाना रहता है आपको। अगर आप एक बार इस लॉजिक को समझ जाएं कि इसको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है तो आपका आंसर बहुत ही जल्दी दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये एक्सरसाइज 3.3 अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो जितने भी आंसर्स मैंने आपको बोले हैं तो आप चाहें तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन के थ्रू मुझे आंसर ज़रूर बता सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं क्लोज करेंगे। जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा वो एलिमिनेशन मेथड के ऊपर में जो क्वेश्चन है एक्सरसाइज नंबर 3.4 उसको सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे हैं तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा जिससे अदर लोग को भी बेनिफिट हो पाए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे।